आज हम diet expert ShikhaAgarwalSharma से जानेंगे कि आलू हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है, क्या आलू खाने से मोटापे को लेकर कुछ नुकसान भी है, हमें कब, कैसे और कितनी मात्रा में आलू खाना चाहिए, ये सब कुछ बताएँगे ShikhaAgarwalSharma।
नमस्कार, मैं हूँ आपकी favourite dietitian ShikhaAgarwalSharma, director fat to slim. चल, हम कहते हैं ना, आलू से भालू बन जाएँगे, आलू से आलू बन जाएँगे। चलिए जानते हैं क्या है आलू का राज, जानते हैं आलू क्या करता है सच में आपके हेल्थ पे। सबसे पहले आलू के बारे में जो इतने सारे मिथ्स हैं, आज आप सुन के शौक हो जाएँगे, वो सारे हैं गलत बातें। आलू कभी आपको भालू नहीं बनाता है, आलू कभी आपको मोटा नहीं करता है। यहाँ तक कि अगर आप देखेंगे, जब बच्चा छह महीने पूरे कर लेता है तो हम उसे आलू का मैश खिलाते हैं, हम बच्चों को आलू पीस के देते हैं। और हमारे इंडिया में तो ये प्रचलित है ना, आलू क्या बनेगा, आलू गोभी, रसे वाले आलू, सूखे आलू, आलू शिमला मिर्च, आलू मटर, हर चीज में आलू का इस्तेमाल हो रहा है। तो ये आलू भालू कैसे बना देगा? क्योंकि लोगों को ये लगता है कि आलू आपको मोटा करता है, बट आलू आपको मोटा नहीं करता। आलू जब तल जाता है तो वो आपके लिए फैटनिंग हो जाता है। जब आप आलू के पापड़ बना देते हैं, जब आप आलू के फ्रेंच फ्राइज बना देते हैं, जब आप चटपटे आलू बना देते हैं, जब आप आलू का पराठा बना देते हैं, जब आलू आपको करता है मोटा। और वो सिर्फ आलू ही नहीं, अगर आप सोचे किन्हीं भी सब्जियों को, चाहे गोभी है, मटर है, मशरूम है, शिमला मिर्च है, अगर किसी को भी आप तल भून के घी में बनाएँगे तो वो हर चीज आपको मोटा कर सकती है। इनफैक्ट आज सोच के आप हैरान हो जाएँगे कि आलू जो है वो आपकी फिटनेस के लिए, हेल्थ के लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि आलू से आपको पोटेशियम, मैग्नीशियम मिलता है जो आपको एनर्जी देता है, जो आपको एजिंग से प्रिवेंट करता है, जो झुर्रियां आपसे दूर रखता है। और इतना ही नहीं, वो आपके घुटनों के लिए भी बेहद ज़रूरी है, आपकी हड्डियों के लिए भी बेहद ज़रूरी है। तो आलू को अगर आप वेट लूज डाइट प्लान पे है तो बिल्कुल मत हटाइए, राइट? क्योंकि अगर डाइट में आप आलू को हटाएँगे तो आपको पतले नहीं होंगे, आपको और ज्यादा बीमारियाँ लगेगी, आप और ज्यादा अनफिट हो जाएँगे, क्योंकि आलू आपकी हेल्थ के लिए बेहद जरूरी होता है। और यहाँ तक कि आपको पता है कि आलू की जब सब्जी का आप सेवन करते हैं तो आपका पेट ज्यादा देर तक भरा रहता है, आपको भूख भी जल्दी से नहीं लगती है। तो आलू को आप सही तरीके से इस्तेमाल करें। आलू की पराठे की जगह आलू की रोटी लीजिए, आलू के चिप्स वगैरह नहीं लीजिए, आलू की नॉर्मल सब्जी लीजिए। तो आलू को आप चाट बना के, तली हुई चाट बना के नहीं, आलू को आप उबाल के उसकी चाट लीजिए या नॉर्मल आलू की सब्जी लीजिए। तो इस तरीके से आलू आपको भालू नहीं बनाएगा, जबकि आलू आपको फिट कर देगा और आपके पूरे परिवार को तंदुरुस्त रखेगा। और हम क्या करते हैं, हम अपनी चीजों को नकारते हैं, दूसरी चीजों को अपनाते हैं। हमने कह दिया एवोकाडो अच्छा है तो आलू को भगा दिया, नहीं, एवोकाडो के पास दो साइंस है कि वो आपको मोटा भी कर सकता है, पतला भी कर सकता है, और वो बेहद महंगा होता है। एवोकाडो को हटाइए और आलू को अपना दोस्त बनाइए, सही तरीके से इस्तेमाल कीजिए और फिट और फाइन हो जाइए। चलिए अगली बारी मैं आपसे मिलती हूँ बहुत सारी और Health Tips के साथ।